दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आप सबका अमारे चैनल में और आज हम बात करेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी के बारे में लेकिन उसके साथ-साथ मैं बात करूंगा निफ्टी फाइनांस सर्विस के बारे में पी एस्यू के बारे में और खास करके निफ्टी बात किये, मैंने IT थीम पे बात किये, मैंने बैंकिंग पे बात किये, मैंने टाटा ग्रूप पे बात किये, रियल इस्टेट, बैंकिंग, फार्मा, केमिकल, सारे स्टॉक के बारे में बात हो चुकी है, तो इस बार मैं एक अलग चीज लेकर आया हूँ दोस्तो हमेशा मैं कहता हूँ कि मैंने यह stock पहले investment group में दिया हुआ है लेकिन आज मैं आपके सामने explain कर रहा हूँ तो मैं आज वो stocks दूँगा आपको जो मैंने recently investment group में दिये हुए कुछ stocks के मैंने वहाँ पे chart नहीं डाले और मैंने कहा था कि मैं इसको explain करूँगा कुछ stocks ऐसे जिनको मैं already explain कर चुका हूँ जैसे कि यह stock तो कुछ ऐसे stocks है जिनको मैंने recently दिया हुआ है investment premium group में मैं उन stocks के बारे में बात करूँगा और जादा detail में बात नहीं करूँगा क्योंकि सारे well known stocks है तो मैं सिर्फ एक chart आपको दिखाऊंगा और किस price पे मैंने दिया था क्या target है क्या stop loss है कहा तक hold कर सकते जिनका view 5 साल 10 साल का है वो क्या कर सकते सारी चीजों के बारे में बात करूँगा लेकिन सबसे पहले शुरुआत करेंगे nifty और bank nifty के बारे में nifty के बारे में हमने एक reversal predict किया था अगर आपको याद होगा का और वहां से जो bounce आया है 100 150 पॉइंट का immediately which clearly indicates कि वहां पे हमने support hold किया है दूसरी बज़ा यह थी support hold करने की कि हमने यहां पे इस train line को hit किया यह देखे यहां पे एक black train line है और दूसरा आप एक train line यहां पे देख रहा है यह मेरा मानना है 22,630 याने यह वाला level यहां पे अगर मैं इसको थोड़ असा zoom करूँ तो आप देखोगे यह देखे इसको मैं थोड़ असा zoom कर रहा हूँ और एक level आपके सामने आएगा वह है 22,630 याने यह वाला level यह मेरे इसाब से पहला एक resistance होना चाहिए एक speed breaker होना चाहिए और दूसरा speed breaker हम सबको पता है जो आता है 22,630 यहां से हमने दो बार नीचे गिरावट दी थी अब आप लोग यह कह सकते हैं कि यहां पे एक double bottom बन रहा है यह यहां पे तो possibility कि यहां से हम उपर जाएंगे इसको break करेंगे yes definitely एक possibility है यहां पे लेकिन दूसरी बात यह भी हो सकती है कि यहां पे जाने के बाद हम थोड़ा सा consolidate करेंगे और अच्छा होगा अगर consolidate करके फिर हम नए हाई को break करेंगे और मेरा यह मानना है दोस्तों कि पहला यह जो support है 22,600 का यह वाला level इसलिए क्योंकि यहां पे हमने एक candle लगा था डेली चार्ट में 4 एप्रिल को और वही से हम नीचे आये थे यहां तक 22,200 तक उसके बावजूद भी हम उपर गए थे यहां पे भी अगर आप देखोगे तो एक green candle जरू बना है उसके बाद red candle बना फिर से हम उपर गए थे 22,800 तक लेकिन वहां से नीच आएंगे तो यह जो 22,630,640 का support है हो सकता है कि यहां से हम थोड़ा consolidate करे यह speed breaker का का काम करे यहां पे हम उपर भी जाएंगे लेकिन मुझे इसा लगता है कि यहां से हम एक cross करने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए ज़ादा दिक्कत नहीं होगी दिक्कत तब होगी जब हम 22,800 पे जाएंगे तो यह बहुत जरूरी हो जाएगा कि हम 22,630 पे जाए थोड़ा सा नीचा आए थोड़ा consolidate करे और फिर 22,800 को break करे दोनों बार अगर आप देखोगे तो यहां पे सिर्फ आपको दो candle दिखेगे यह देखे और उस दो candle में भी एक candle अल्ड़ी 22,800 तक जा चुकी है तो 22,800 तक जाने से पहले अगर हम consolidate करके फिर उपर जाते पर एक और resistance है 22,500 का जहां से हम नीचा आयते लेकिन 22,500 को cross करने में भी मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं होगी दिक्कत तब होगी जब हम 22,800 पर आएंगे तो 22,800 तक मेरा view nifty में sale on rights का ही रहेगा यहां से मुझे clearly एक buy on dip का view दिख रहा है जो पहले sale on rights का हुआ करता था अभी के लिए अगर मैं weekly candle की बात करूँ तो आप clearly देख सकते हैं यहां पर यह देखिए मैं इसको थोड़ा सा zoom कर लेता हूँ that will be better यह जो candle बना हुआ है यह exactly support से जो bounce आया हुआ है यह बिल्कुल उसी तरीके का candle है और यह weekly candle है अब weekly candle में दोस्तों अगर हो सकता है 22,600 तक हम जाए फिर से एक छोटा red candle बने और फिर उपर जाए it will be better तो weekly candle में भी clear indication है कि यह buy on dip से monthly candle में आपको दिखा रहा हूँ लेकिन यह formation में यह kind of doji candle बना हुआ है और यह doji candle इसलिए बना हुआ है क्योंकि यहां से जब हम उपर जा रहे है तो एक pole and flag की तरह हम उपर जा रहे है तो यह हमारा बन गया है pole जो कि हमारा candle था एक December को open is equal to low बना 22,200 से 22,500 तक गए या फिर आप यह भी कह सकते कि यहां पे भी आपको एक pole दिख रहा होगा और यह जो हमारा बना हुआ है यह kind of flag बना हुआ है अब यह flag तब तूटेगा जब हम 22,800 को तोडेंगे उसके बाद आता है 23,000 का support तो यह मेरा view है nifty का जो buy on dips का है मेर stop loss होगा immediately यहां से 22,450 का अगर हम उसे तोड़ते तो थोड़ा 100-200 पॉइंट का गिरावट आ सकता है 22,200 का एक बाद टच कर सकते अगर हम वहाँ पे जाते तो यह clearly एक अच्छा मोका होगा buying करने का और सिर्फ nifty नहीं उसके साथ-साथ portfolio भी बढ़ रहा है तो it's a good thing और वहा चार्ट में आप देखोगे तो जो moment हा वो बहुत बड़ा moment हा लेकिन अभी अगर आप देखोगे तो वो squeeze हो गया है यह देखे यह बड़ा एक moment हा लेकिन उसके बाद अगर आप देखोगे तो moment जो squeeze हो चुका है और यहां पे यह जो consolidation हुआ है इसको break करना जरूरी है और य 49,000 उसके बाद जो अगले 1000 पॉइंट है वो एक या दो दिन में भी आ सकते है इसका जो weekly chart है वो better है compared to nifty अगर आप देखोगे यहां पे इस week में हमने जो candle लगा हुआ है वो भी exactly support से bounce दे रहे है और इसका जो पहला resistance आता है वो आता है 48,500 के आसपस यह candle अगर आप देखो 29 April का तो इसका जो low है वो है 48,400 के आसपस तो यह 400,500 वाला जो range है वहाँ पे जाके हम एक बार रुख सकते उसके बाद अगर हम नीचे आते तो थोड़ा consolidation होगा exactly same जो मैंने 22,630,640 की बाद किये तो यहां पे consolidation होने के बाद फिर हम 49,000 पे जा सकते 49,000 और 22,800 यह दोनों ल जब भी trade करता हूँ तो मैं सबसे पहले एक बड़ा range निकलता हूँ अगर उस बड़े range को हम break करते तो मैं definitely वहाँ पे trade लेता हूँ और अगर वहाँ पे trade लेता हूँ तो minimum मैं अपने पैसों को double होते हुए देखता हूँ उसमें वक्त लगता है इंतजार होता है हम daily trade नहीं करेंगे और निफ्टी में 22800 को break करेंगे या फिर यहाँ से अगर हम नीचे आते दुबारा तो यहाँ पे मेरा जो immediate support होगा निफ्टी में वो का 47,500 और निफ्टी में में मेरा वो support होगा 22,250 के आसपस वहाँ पे में एक दुबारा trade ले सकता हूँ उसके बाद बात करेंगे निफ्टी PSU के बारे में तो यहाँ पे clearly view ऐसा है कि यहाँ पे हम इस triangle को break करने की कोशिश कर रहे है अल्रेडी हमने breakout डिया हुआ है अल्रेडी हमने एक range breakout डिया है हमने यहाँ से एक अच्छा कासा trade line को break किया है उसके बाद as expected हम consolidate कर रहे हैं और यहाँ से फिर से हम उपर ज सकते हैं it's a very very good buy अगर आप अभी buy करना चाहते है निफ्टी PSU में all those stocks are at very good support उसमें आप कोई भी अच्छा जो stock है उसको चुन सकते हैं जहाँ पे आप quarterly reset को monitor कर रहे हो लेकिन अभी के लिए अगर मैं बात करूँ तो आपके पास stop loss भी होना चाहिए 7000 का 6900 का 6900 के stop loss से October November में मैंने जो वीडियो बनायते हैं उसमें कई सारी वीडियो में यह thumbnail था और मैंने यहाँ पे आपको बोल बोल के इतना थका दिया था इतना बोर कर दिया था कि Nifty IT आपको buy करना है और यहाँ पे उस वक्त सिर्फ यह head बनाता जो shoulders आप देख रहे हैं यह जो right वाला shoulder यह पे आके यहाँ से नीचे गिर रहे हैं लेकिन साथ में बात यह भी है कि यहाँ पे अब इसने एक support को hit किया हुआ है जो पहले resistance हुआ करता था अब बन गया है support यह support उसके बाद हमने इसे तोड़ दिया फिर हम आ गए यहाँ पे फिर हम इसे cross नहीं कर पाए जो breakout रीटेस की मैंने बात की और जैसे हमने इसे cross किया था अगर आप candle देखोगे अगले week का तो open is equal to low है almost और वहाँ से हम चले गए 35,000 और overall हम चले गए 38,000 पे तो मेरा view यह है कि अगर हम यहाँ पे इस वक्त hold करते 33,000 को अगर हम hold करते तो nifty IT में हम दुबारा 38,000 पे जा सकते और अगर ह हमने इसे break कर दिया 38,000 को तो फिर एक बड़ी short covering बड़ी up move बड़ी rally आपको देखने को मिलेगी जो आपने corona की वक्त देखी थी लेकिन इसके साथ-साथ अगर उतनी buying करने है उतना अगर level break करना है तो एक trigger चाहिए उस तरह का news चाहिए जहां से nifty IT breakout करेगा nifty IT में अगर आ अच्छा लगता है TCS अच्छा लगता है कई लोगों को KPIT अच्छा लगता है उसके बाद जैंसल टेक है उसके बाद Sonata software है बिरला software है वीप्रो है LTI, Maintree भी है कई सारे stocks है दोस्तों लेकिन मेरा जो favorite stock है वो persistent है और सिर्फ ऐसा नहीं कि मैं उसी stock को buy करूँगा मैं बाकी stocks को भी buy कर सकता हूँ Nifty IT के index में जितने भी IT stocks है उसमें से आप कोई भी stocks ले सकते हो long term का अगर आपका view है तो अगर आप अभी buying करना चाते हो इस वक्त तो persistent में भी हम एक अच्छे कासे support पे आ चुके है और weekly candle जो बनाए वो काफी अच्छा candle बनाए जिसने पिछले week के high को तोड़ा है तो आप करना चाते हो तो आप buy कर सकते हैं आपका stop loss होगा 3400 का लेकिन पहला target होगा 3800 का यहां से 300 point और अगला target होगा 4400 का अगर आपने 4400 को निकाल दिया तो यह stock आपको सीधा और मैं मजग नहीं करना हूँ दोस्ता हैं very very serious यह stock आपको सीधा 5 digit तक जाते हुए दिखेगा क्योंक यह देखिए यहां पर जुले 2020 में यह stock था 300 रुपे पर उसके बाद 2022 के चलते जब शुरू आता तब यह stock था 2500 यहां से यह stock था 300-400 यहां पर चला गया 2500 तो मैं यह कह सकता हूं कि लगबग यहां से 50 गुना यह stock हो गया फिर consolidation आ गया उसके बाद यहां पर इसने break कर दिया उसके बाद इसने अपने पैसो को डबल कर दिया सिर्फ एक साल में तो यहां से अगर हम उपर जाते 4400 को break करते तो 8500 या 9000 तक जाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए और उसके बाद 10,000 का एक psychological resistance यह बहुत दूर की बात हो गई लेकिन अभी के लिए आप इसको buy कर सकत पहला आपका जो target होगा वोगा 3800 और अगला जो target होगा वोगा 4500 का अब दोस्तों यह story तब है जब यह split नहीं हुआ था और उसके बाद जो अपसाइड आय थी वहां से हम चले गए थे लगबख साथ हदार साड़े साथ हदार तक इसका चार्ट मैंने यहां पर डाला साड़े साथ 8000 तक चले गए थे यह persistent की बात है जो मैं आपको आज कहने वाला था उसके साथ साथ एक वो stock है जो अपने thumbnail में भी देखा था और मैंने यह कहा हुआ है कि 25000 करोड का company और 55000 करोड का order book है इनके पास उस stock का नाम है NBCC यह stock मैंने आज यहां पे दिया हुआ है ल उसके बाद मैंने कहा था कि आप इसको buy कर सकते long term के लिए भी एक stock था NCC और दूसरा stock था NMDC अब दोस्तों very short time में लगबग 3-4 मैनों में सिर्फ इन stock ने 80% का run up दे दिया है reason order book अगर order book तगड़ा है तो definitely stock में accumulation होगा गिरावट में भी buying होगी और जब upside आएगी तब एक stock same मेरा logic है इसके साथ साथ मैंने औलेक्टरा भी दिया था इसके साथ साथ मैंने जनसाल टेक भी दिया था जिन में इस तरह की crazy upside आई है अदानी भी मैंने दिया था 1600 रुपे पे जो एक अच्छा कासा price था वहां से हम 4000 तक चले गए थे same चीज यहाँ पर आपको follow करनी है N NBCC में NBCC अगर आप अभी वाई करना चाते आप definitely कर सकते 143 पे यह stock है लेकिन इसके साथ साथ मैं बता दू मैंने यह stock एक lower price पे भी दिया था जो यह stock है 44.5 पे high risk इसलिए क्योंकि यहाँ पे बहुत जादा volatility था order book कम था उस वक compared to today उसके बाद अगर हम देखेंगे तो य यह इसका chart है और below 100 stocks में काफी जादा volatility भी है और यही मैंने यहाँ पे explain किया हुआ है कि क्यों मैंने यहाँ पे high risk का message डाला हुआ है support को इसने तीन बार touch किया था लेकिन hold किया था तो इसलिए मैंने यह कहा था कि high risk के जो लोग short term में जाना चाहते है long term के लिए कोई दिक्क investment group को join करना है उनके लिए मैंने यहाँ पे link दिया हुआ है यह same to same link आपको description में भी मिल जाएगा आपको demand account को open करना है उसको active रखना है और उसके बाद मुझे आप पिंग कर सकते और आप इस group में join हो सकते investment group में यह channel हमारा movies का channel है जहाँ पे latest movies आपको यहाँ पे मिलेगी ज सब कुछ मैंने यहाँ पे डाला हुआ है लगबग हजार के आसपाच कुछ फाइल से जो मैंने यह डाली है अप उन्हें request कर सकते हैं आप उन्हें मांग सकते हैं जब तक telegram बैन नहीं करता हम इसको enjoy कर रहे हैं और यह वह message है जो मैंने डाला था just to join investment group और यह सारे stocks मैंने दिये थे यह देखिए टाटा पावर मैंने सच में 64 पे दिया था उसका प्रूब भी मैंने अल्ड़ी दिया हुआ है बात करतें NBCC के चार्ट के बारे में जिसके हम बात कर रहे थे दोस्तों चार्ट पे अगर आप देखोगे तो आपको एक rounding bottom complete होते हुए दिखेगा और ज इसे इसने दुबारा इस लेवल को ब्रेक किया तब जाके इसने एक upside दिया था और यह पहुझ गया भी 143 पे मेरा यह मानना है कि यहां पर एक यह resistance ले सकता है थोड़ा सा नीचे आ सकता है अगर इसको उपर जाना भी है तो भी इस resistance के आसपास थोड़ी सी profit booking जरूर हो सकत होते है और फिर से अगर आप देखोगे तो एक यहां पर upside जरूर आ सकती है यह चार्ट बेटर है या फिर आप देखोगे तो मुझे यह चार्ट बेटर लग रहा है one and two यह तो जैसा मैंने आप से का कि यहां पर गिरावाट आ सकती है 130 125 पे 125 तक तो आमें नहीं जाना चाह आपको buying का price मिलेगा एक reward मिलेगा और यहां से अगर हम उपर जाते तो फिर पहला target होगा 176 का उसके बाद बारी आते इंदुस्तान petroleum की अगर आप इसको buy करना चाते तो आप अभी भी कर सकते 480 के आसपास इसका एक अच्छा करसा support zone अगर वहां तक आता है तो अच्छी ब तक देख रहा हूँ हिंदुस्तान petroleum अब इसको definitely buy कर सकते उसके बाद आता है BPCL BPCL में भी same story है almost same chart है अगर आप यहां पे देखोगे तो मैं इसको थोड़ा सा इस chart को अगर मैं ठीक करूँ तो कुछ इस तरह से आपको यह chart दिखेगा और यहां पे अगर आप नीचे आते 600 के आसपास कहीं पे भी 600 के नजदीक आते तो यहां पे हमारा एक support होगा पहला मेरा target होगा 645 का और यहां से उपर मेरा target होगा 700 का 700 अगर break हो जाता है तो फिर आपको यहां पे upside दिखेगी and let me tell you हिंदुस्तान petroleum और BPCL दोनों का almost chart same है यह दोनों stock मैंने यहां पे दिये हुए पहले मैंने 300 पे दिया था हिंदुस्तान petroleum एक double O चुका है उसके बाद 533 पे मैंने दिया है और BPCL मैंने दिया है 635 पे it's around same price लेकिन आप अभी भी इसको buy कर सकते है उसके बाद बारी आती इरकॉन की 247 पे मैंने stock को दिया था और आप देख सकते मैंने stock को दिया था 26 April को याने recently कुछ 18-20 दिन हुए याने आप कह सकते 15 session में और 15 session में यह पहुच गया है 272 पे तो आप यह कह सकते कि almost 20% तक upset इसने दिया है लेकिन मेरा यह मानना ह बहुत बढ़ी आ है और जो एक textbook breakout होता है उस तरह का breakout है लेकिन आ गए exactly उसी resistance में 277 अगर 277-280 को निकाल देता है तो फिर यहां से 500 तक का target इसमें आ सकता है इरकॉन में बहुत अच्छा movement है बहुत अच्छा structure भी है और आप इसको buy करना चाते तो मैं इस सला होगी कि आप 260-255 पर buy कर सकते उसके बाद हम यहां से 280 को दुबारा break करने की कोशिश करेंगे अगर गिरावट आती है तो लिकर स्टॉक का मैंने एक separate वीडियो में series बनाया था और उस पर मैंने बात की थी इन स्टॉक के बारे में लेकिन उसमें जो HDBL की बात है वहां पर मैंने यह भी क कर सकते हैं लेकिन दिक्कत यह कि बहुत जादा वोलाटाईले 240 से लेके 375 तक का इसका रेंज है लेकिन मैं अगर आपके सामने monthly चार्ट को रखू हूँ तो आप देखोगे कि इसमें भी kind of pole and flag का pattern है और यह लेवर इस चार्ट को मैं यहां पर रख देता हूँ तो एक कोश के लिए पहले 380 को break करना होगा तो यह बात है sdbl के बारे में और आखरी स्टॉक जिसके मैं बात करूंगा वह है आयर एपसी आयर एपसी में दोस्तों यह मेरा पिछले वीडियो का थमनेल भी था अगर आप देखोगे यहां पर यह देखिए एक लाग करोड का मार्केट क अब दोला करोड वन साल का वन येर का रिटन 300% फ्रेज ब्रेक आउट फॉर 10x की मैंने बात किये अब यह 10x का लॉजिक क्या है यह भी मैं आपको बताऊंगा सबसे पहली बात यह है कि जब मैं IRFC मैंने दिया था तो यह मेरे लिए एक emotional stock है क्योंकि यह मैंने अपको अपन प्राउड फिल होता इस बात का क्योंकि मैं एक तरह से उनको मैंने profit बना के दिया हमाय लिए तो बहुत कुछ किया है उन्होंने लेकिन मेरी तरफ से एक छोटा सा एक token था IRFC अभी भी हमने उसे hold किया हुआ है मेरा target है यहाँ पे 180 195 का अगर 200 हम break कर देते 200 तो फिर इस stock में जो IRC TC में हमने rally देखी थी उस तरह की rally आपको यहाँ पे दिखने को मिल सकती है 82 पे मैंने stock जरूर दिया था लेकिन हम इसको discuss कर रहे थे 30 40 से और 82 पे जब मैंने इसको दिया था ता मैंने इसको explain किया था कि यहाँ पे एक और मैं YouTube वीडियो बनाऊगा उसमें explain करूँगा और वो YouTube वीडियो है यहाँ पे यह और इसको मैंने बार बार multiple times मैंने update डिया हुआ है कि आप इसको buy कर सकते 120 एक अच्छा कासा support zone था इसका अभी के लिए जो support zone आएगा वो होगा 160 का 160 150 पे अगर आपको यह मिलता है तो आप buy कर सकते आप अभी भी इसको buy कर सकते तार्गे होगा 200 का minimum उसके बाद अगर हम उपर जाएंगे तो फिर मेरा target होगा यहाँ से 400 500 का जो immediately आ सकता है so that's it for today thank you so much guys and thank you for your time